कौन के तdessब आतर्वेशों इसने पॉर्टें ऑंच्ट मोलुटी से तो हाउ इम्पॉर्टन टोपि से पोष्ट प्रिप्रिपोस्ट तो यह तॉकिक आपके लिए आपके मैंशिन एंटिवियर इन कहाओ फ्रेम इन्ट और एक्षिन सो पार्ट जो उसका फर्स्ट होगा कॉंस्टूशन एंड प्रेंबर उस पे 25 कॉस्टेंज आज हम डिसकस करेंगे जो प्रीविस एक्जाम में बार बार रिपीट हुए बहुत बार यह चीजे पूछी गेंगे वही कॉस्टेंज पर हम प्रेक्टिस करेंगे फि यह टॉपिक आपका पॉलिटी का कंप्लीट हो जाएगा यह टॉपिक आपका जर्नल अवेर्नेस में वहां पर मेंशन है सो यहां से आपको एक दो कॉस्टेंज देखने को मिलेंगे जो बार बार रिपीट हुए है और प्रिविस एक्जाम में पूछे गे हैं सो सुपर्व कि अंग्डी फॉलइंग इस नोग बंग इस पॉब्ढक को अंडियन Bä एक कॉस्टुशन कशीन है उनका पॉवडर किसे कहा जाता है कि इन्यंड्य कॉंस्टूशन का बहुत बार स्थ चीज को रखना है और 100 पसेज़ास यह ऑनके सुपर्वाइशन यह का हम में बार इन्यो इसका आंसर रहेगा हमारे पास ए पास दक्टर बी आर अंबेत कर जो थे यह इन्होंने Constitution की बुनियाद डाली थी बहुत इंपोर्टन रोल प्ले किया था यह फॉदर ओफ इंपोर्टन कहा जाता है सो बहुत ही इंपोर्टन है यह question so next question पर आते है next question हमारे पास है on which date बहुत इंपोर्टन किस दिन Indian Constitution was adapted यहाँ पर पूछा गया है adapt किया गया यह नहीं उस दिन यह बन गया तो वो कौन सी डेट थी जिस दिन इसको adapt किया गया था एक हो गया came into force यह वहाँ पर implement कब हुआ यह दो questions बहुत important बनते हैं बनाया किस दिन गया और implement किस दिन किया गया इस तरह से examiner confuse करके आपको question डाल सकता है तो सबसे पहले याद रखना Indian constitution जो था वो adapt किया गया था किस दिन वो था 26th of November 1949 so answer रहेगा second का D part आपका कि 26 November 1949 को Indian constitution को adapt किया गया था तो जिन्हों ने इस topic को अच्छे से पढ़ा है वो उसकी practice करें और इन questions को attempt करें कि आपके कितने यहां पर marks बन रहे हैं so उसके बाद third one हमारे पास है यहां पर third question क्या है इसी के related है question भी बिल्कुल confused नहीं हो ना on which date Indian constitution came into force वो था adapt कब किया गया बनाया कब किया यह हो गया एंपलीमेंट कब हो यह नहीं वहां पर इंडिया के अंदर यह लागू हो गया वहां पर implement हो गया वह came into force on जिस दिन को हम हर साल मनाते हैं यहां पर रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया वह है 26 ऑफ च्वैनवरी 1950 सो आंसर हेगा third का first part जो है 26 जनवरी जो हर साल हम celebrate करते हैं रिपब्लिक डे 1950 को उस दिन हमारा constitution जो तब वह implement हो गया यहां पूरे इंडिया के अंदर came into force तो थर्ड का आएगा फर्स्ट पार्ट next fourth constitution day of india is celebrated on अब बच्चे confuse हो जाएंगे constitution डे कब celebrate किया जाता है हर साल यह दिन मनाया जाता है क्या यह 26th of January है यह 26th of November है तो याद रखना हर साल इंडिया के अंदर जो constitution day जो होता है वह 26th of November होता है क्योंकि इसी दिन इसको बनाया गया है अड़ाप्ट किया गया है तो इसी लिए 26th of January को तो यह implement हो गया था यहां इंडिया के अंदर तो जिस दिन बनाया गया उसी दिन को हम as a constitution day celebrate करते हैं इंडिया के अंदर इंट्रा मारे पास यहां पर दिएपशन सब और का लिया की इस पहले देने वाले का नाम मात्मा गांधी था डाक्टर ब्यार अंबेत कर बहुत बच्चे इस को अंसर दे देंगे ज्वाला नहरू या मन रोय सो उनका नाम था मन रोय डी पार्ट रहेगा फिफ्थ का अंसर जिनुने सबसे पहले इंडियन कॉंस्टिशन का आइडिया दिया सो रहेगा डी पार्ट एमन रोय नेक्स्ट इसके अंदर कितने आर्टिकल्स थे कितने पार्ट थे और कितने शेडियूल्स थे बहुत बार ये कुशन पूछा गया है अट टाइम आप फोर्मिशन आज की बात नहीं कर रहा जब यह बना तब इसके अंदर कितने थे देखो तब इसके अंदर आर्टिकल्स जो थे वो थे 395 सो आंसर आपका यहीं से आपको मिल जाएगा जब आपको आर्टिकल्स का पता होगा तो यह आपको option हो नहीं सकता 71, 72, 380 सो आर्टिकल्स थे 395, पार्ट्स थे 22, शेडियूल्स थे 8 बहुत important question है पूछ सकता है कि जब constitution बना तो उसमें कितने आर्टिकल्स थे, कितने पार्ट्स थे, कितने शेडियूल्स थे और आज मैं बता देता हूँ, presently आपके पास इस वकद 2024 में इस वकद presently आपके पास आर्टिकल्स थे आपके constitution में कितने है, 448 अगर presently आज का पूछेगा तो वो इतने हैं, अगर पूछेगा schedule कितने हैं, वो उस वकद schedule 8 थे, आज schedule 12 हैं, और उस वकद हमारे पास part 22 थे, आज part कितने हैं, 25 यह चीज़ भी याद रखना आज की भी और उस वकद कितने थे so next question हमारे पास, cabinet mission to India was headed by, जब इंडिया में cabinet mission आया, अब सबसे पहले cabinet mission कब आया था, यह आया था 24 of March 1946 को, यह इंडिया में क्यों आया, यह इसलिए आया कि जो British government थी, वह उसके powers को transfer किया जाएगा, political leadership इंडिया की जो थी, उनको दिये जाएंगे powers, यह यहां के लिए, एक तो यहां पे constitution of India को बनाना था, उसके लिए और जो powers थे, British government से, Indian government को transfer करने के लिए cabinet mission आया, यह 24 March 1946 को यहां पे आया, यह चीज़ याद रखना क्यों आया, और इसको head कर रहे थे कौन, उनका नाम बहुत important है, वो थे Lord Pathic Leverance, तो इसे कौन lead कर रहा यहां था, Lord Pathic Leverance, इसी cabinet mission जो था, इसी के accordingly बाद में, constant assembly यहां पे बनाई गी, next question हमारे पास, the constitution of India was adapted by, इसे adopt किया गया, constitution of India को, मैंने अभी बोला, के constitution of India को adapt किया गया, किसने, क्या governor general, British parliament, constant assembly, parliament of India, constant assembly, जो यहां की constituent assembly बनाई गई, उसी ने constitution of India को adopt किया, बनाया, तो यह चीज़ बहुत important है, बहुत important question है, यह चीज़ जा जखना, next, the constant assembly, जिसने constitution को बनाया, for undivided India, उस होकर इंडिया divided नहीं था, first time मैं टान, यह constant assembly, किस दिन, क्या date थी, जिस दिन यह पहली बार मिली, तो वो date हमारे पास थी, 9th December 1946, यह तो पता है, 47 नहीं थी, 46 थी, लेकिन exact date यादर ना, पहली बार जब मिली, वो था 9th December 1946, next question आपका, who is the president of the constant assembly, बहुत important question है, बहुत बार पूछा गया question है, बहुत सारे exams में एक question पूछा गया है, कि president कौन थे, constant assembly के पंडिट जोयला नहरू थे, डाक्टर रजिंदर परसाद, डाक्टर बी आरम बेतकर, सी राजा गोपाल चरी, सो उनका नाम था, डाक्टर रजिंदर परसाद, यह जो थे, यह constant assembly के president थे, यह बहुत बार यह question पूछा गया है, इसलिए से अच्छे से याद रखें, next, who among the following was a constitutional advisor to the constant assembly, वो जो constant assembly बनाई गयी थी, constitution के लिए, उसका constitutional advisor कौन था, तो उसे कौन advise करता था, constitutional advisor जो था, वो बियन रोय था, याद रखना, उनका नाम था, बियन रोय जो constitutional advisor थे, जो constitution, constant assembly बनाई गयी थी, किस के लिए, constitution बनाने के लिए, next question, 12, the constitution of India was enacted by the constant assembly, set up, यह को, constitution of India को किस ने enact किया, constitution assembly ने, जो मैंने अभी बोला, set up, जो बनाई गयी थी, यह constitution assembly में ने, ऊपर एक mission, आपको बोला था, cabinet mission, उसी के अंडर बनाई गयी थी, constitution assembly, क्यूंकि cabinet mission जब आया, 1946, उसका main aim था, कि British Parliament, जो British government के power से, union government में transfer करना, और यहां की constitution को बनाना, तो constitution assembly जो थी, वो किस ने, set up की, under the cabinet mission plan, 1946 के अंडर, यह बहुत important है, यह याद रखना, बहुत ज़्यदा important है, 13 question, who presided over the inaugural meeting of constant assembly, जब a constant assembly की पहली inaugural, यह नि, first time जब इसकी meeting हुई, तो उसको किस ने head किया था, उसकत, inaugural पूछ रहा है, यही starting में जब बनी उसके बाद, पहली meeting थी, उसे, उनका नाम था, 13 का A part आएगा, बहुत बार यह question पूठा गया है, सचिंद्रा सिना, उनका क्या नाम था, सचिंद्रा सिना, जिनुने first time constant assembly जब बनी, उसकी inaugural meeting हुई, तो वहां पे उसको head किया था, preside किया था, सचिंद्रा सिना ने, next question हमारे पास है, who among the following was the chairman of drafting committee of union constitution, बहुत ज़्यदा important है, इसको triple star नहीं, इसको five star में, इस question को रखना, कि जो constitution की union constitution की drafting committee थी, उसके chairman कौन थे, बहुत बार यह question repeat हुआ है, बार बार exam में, उनका नाम था, dr. b.r. ambedkar जो थे, यह drafting committee जो थी, union constitution की, उसके chairman थे, dr. b.r. ambedkar, next question, the union constitution has borrowed the idea of preemble from, preemble का मतलब क्या होता है, preemble का मतलब है, introductory statement, preemble क्या होई, introductory statement, यहनि हर चीज़, हम कोई book open करते हैं, उसका पहले क्या होता है, introduction होती है, उसे बोलते है, preemble, तब ही बोलते हैं, constitution का preemble क्या हुआ, preemble का मतलब है, उसकी पहला page, उसका first, उसकी introduction, उसी को preemble बोलते हैं, तो preemble form, idea of preemble form, union constitution ने कहां से यह idea लिया है, किस country के constitution से उनको यह idea मिला, तो यह मिला था, उनको constitution of USA, America के, यहनि USA, United States of America का constitution था, वहां से उने यह preemble का idea मिला, next, यह बहुत important है, the preemble of the Indian constitution का, जो preemble है, उसका पहला page, यह introduction है, जहां पे, वहां पे कुछ line लिखी हुई है, यह line याद रखना, बहुत बार exam में यह पूछी गई है, यह preemble में क्या लिखा गया है, वहां लिखा गया है, the part I guess का, we the people of India, यह line वहां पे लिखी गई है, we the people of India, in our constant assembly, adapt, enact and due to ourselves to this constitution, यह line आपको वहां पे देखने को मिलेगी, कहां पे, जो constitution of India है, वहां पे यह चीज mentioned है, तो ठीक है, बहुत ही important है, यह line याद रखना बहुत बार पूछी जाती है, प्रेंबल में क्या चीज लिखे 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 लिखेंगी है, so next 18 question, which of the following is not part of the preemble of the Indian constitution, Indian constitution का जो preemble है, जो introductory part है, उसमें एक चीज मैंशन नहीं है, देखो, secularism वहां पे यह term mention है, socialism यह भी है, democratic republic यह भी है, federalism वहां पे term नहीं है, यह तीनु टर्म्स आपको मिलिंग, इनियन के preemble, preemble जो होगा, Indian constitution का introductory part, वहां पे, secularism का मतलब पता है, जहां पे religion जो मजभ है, should not be, वह से involved नहीं करना चाहिए, political activities, social activities में, इन्हीं सारे जुतने भी religion से, वह equal है, और socialism का मतलब, society and democratic republic, democratic republic का मतलब होता है, हमारे पास, जो supreme power होता है, वो people होते है, क्योंकि उन्हीं अपने representatives बेजे होते है, लोग जो होते है, वो ही main power होते है, यहां पे कोई भी monarchy system नहीं होता, तो यह तीनु टर्म्स वहां पे mention है, और federalism वहां पे नहीं है, है, so next question हमारे पास है, 19, who among the following mode objective resolution, बहुत important है, यह constitution से related है, objective resolution, which form title basis of the preamble of the Indian constitution के preamble का title basis बनाता है, नाइनिन constitution assembly on December 13, 1946 को यह resolution पास हुआ, तो इसको कौन lead कर रहा था है, इस objective resolution को यह किस ने लाया था, यह थे इंडिया के पहले प्राइम निस्टर पंडिट जोयला नेरू, जिन्होंने objective resolution लाया था, जिसमें constitution के preamble के बारे में सारा कुछ mention था, और constitution assembly किस तरह से बनाई नाइनिन constitution is regarded as, इंडियन constitution को हम क्या federal बोल सकते हैं, unitary बोल सकते हैं, parliamentary यह federal in form and unitary in separate, देखो इंडिया का constitution फेडरल भी है और unitary भी है, किस लिहास से देखा जाए, अगर हम फेडरल की बात करें, तो इंडिया के अंदर आप देख सकते हो, यहाँ पे दो गर्मेंट्स होती ह Central Government, State Government और powers center के पास भी होते हैं, State के पास भी होते हैं, और judiciary यहाँ पे independent है, तो यह हमारे पास क्या होती है, यह हमारे पास federal type of government होती है, और unitary भी है, इंडिया, देखो unitary कैसे है, यहाँ पे, center जो होता है, वो strong होता है, यहाँ पे, और single citizenship, इसी तरह से single constitution, तो हम कह सकते हैं कि इंडिया का constitution, unitary भी है और federal भी है, तो answer रहेगा D part, इसके बाए, 21, the term socialist, मैंने अभी बोला, यह constitution के प्रेंबल में mention है, secular, यह भी integrity, वे अड़े प्रेंबल वे इनियन constitution तुरू, यह इनियन constitution के प्रेंबल में add की यह तीनु टरम्स कौन सी amendment की गई थी, वो उस amendment का नाम क् 41st amendment, 42nd, 43rd, 44rd थी, बहुत बार यह question पूछा गया है, याद रखना वो थी 42nd amendment, इस amendment के accordingly तीन वर्ट्स इनियन के प्रेंबल के अंदर यह डाले गे, socialist, secular, और integrity, नेक्स्ट, इनियन पॉलिटी, which one is supreme, इंडियन पॉलिटी के अंदर, political system के अंदर सबसे सुप्रीम कोन माना जा राता है, क्या supreme court को माना जाता है सबसे supreme constitution को, प्रेंबल, parliament को, religion को, सबसे supreme union polity, union politics में constitution of india को सबसे supreme माना जाता है, यह चीज़ भी याद रखना, the federal system with the strong central जहाँ पे center strong strong होगी has borrowed the union constitution from any एक federal system of any union constitution मैंने भी बोला federal भी और unitary भी है तो federal जहाँ पे center जो होती है strong होती है इसको किस constitution से लिया गया है किस से ये लाया गया है तो ये Canada के constitution से ये चीज लाएगी कि इंडिया का जो constitution of federal system भी है वहाँ पे so 24 question क्या है who proposed the primble before the drafting committee जो drafting committee थी जिसके chairman भी अभी बने आपको बोला उसके सामने primble को सबसे पहले किसने ला के रखा था primble को introduction of constitution को सबसे पहले किसने वहाँ पे रखा था उनका नाम था जवहलाल नहरू बहुत important question next बहुत बार ये भी पूछा गया है how long did it precisely take to create a constitution of इंडिया को exact कितना वक्त लग गया था बनने में so इसको लगा था 2 साल, 11 महीने और 17 डेज, 2 years, 11 months, 17 डेज, इतना time लगा इंडियन constitution को exact time जो बनने में so ये थे हमारे पास top most best important mcqs जो आपके constitution और introductory part जो था प्रेंबल का वहाँ से बहुत बार ये questions repeat हुए है so ये complete होते हैं इसकी वीडिया बाद में आपको टेलीरम channel पे मिल जाएगी और next topic जो होगा उस पे हम cover करेंगे जो हमारा fundamental rights है उस पे भी इसी तरह से हम questions top most जो बार बार repeat होते हैं वो questions लाएंगे और उसके बाद fundamental duties पे भी so ये topic complete हो जाएगा so मिलते हैं कल जो भी first so मिलते हैं कल okay allah hafiz thank you